क्वेश्चंस किए थे? अबे लॉ ऑफ पैरेललोग्राम तक डिस्कस किया था ना अपन ने,
सम्स भी किए थे कुछ।
वहाँ पे अपन ने डिस्कस किया था कि अगर मान लो ग्राउंड है, ग्राउंड पे एक ब्लॉक रखा है, ब्लॉक का मास कितना एम, और इस ब्लॉक पे अगर हम एक फोर्स अप्लाई कर रहे हैं कितना 4 न्यूटन का, और दूसरा फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, और इन दोनों के बीच का एंगल अगर कितना मान लो 30 डिग्री, तो बताओ रिजल्टेंट फोर्स कितना होगा?
Under root
अगर इस ब्लॉक पे हम दो फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, एक अप्लाई कर रहे हैं 4 न्यूटन का, दूसरा अप्लाई कर रहे हैं 3 न्यूटन का, और दोनों के बीच में एंगल कितना है 30 डिग्री। अब मैं अगर पूछता हूँ कि इस ब्लॉक के ऊपर टोटल फोर्स कितना लग रहा है, तो आप क्या बोलोगे?
Under root of A square plus B square.
हाँ बोलो। इस ब्लॉक पे अगर टोटल फोर्स कैलकुलेट करना है तो वो क्या होगा? Under root of A square यानी कितना 9, 4 का 16, A square plus B square plus two A B, और कॉस 30 कितना रूट थ्री बाय टू। अब इसको सिंप्लीफाई कर दो तो बताओ रिजल्टेंट फोर्स कितना दो तुम उसको। हम्म, तो कितना है रिजल्टेंट फोर्स अब यहाँ पे? ये हो जाएगा 16 प्लस 9 25 2, फिर ये हो जाएगा 12 रूट थ्री। अब इसको सिंप्लीफाई करोगे तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा? ब्लॉक पे लगने वाला टोटल फोर्स। अच्छा, जो भी लॉ ऑफ पैरेललोग्राम है उसके थ्रू हम क्या कैलकुलेट करते हैं? जब लॉ ऑफ पैरेललोग्राम की बात करते हैं तो उससे हम दो VECTORS का क्या कैलकुलेट कर सकते हैं? रिजल्टेंट। या फिर दो VECTORS को ऐड करना है तो वहाँ पे हम यूज करते हैं लॉ ऑफ पैरेललोग्राम। अब मैं अगर कभी तुमसे पूछूँ यहाँ पे कि इस तरह से ग्राउंड है और ग्राउंड के ऊपर हमने क्या किया, एक ब्लॉक को लाके प्लेस किया, और अब इस ब्लॉक पे यहाँ पे हम फोर्स अप्लाई कर रहे हैं 2 न्यूटन का, यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं 3 न्यूटन का एट एन एंगल 60, फिर यहाँ पे एक और फोर्स अप्लाई कर रहे हैं 4 न्यूटन, फिर यहाँ पे एक और फोर्स अप्लाई कर रहे हैं। तो ब्लॉक पे हम कितने फोर्स अप्लाई कर रहे हैं? 4। अब मैं अगर पूछता हूँ कि इस केस में, इस केस में ब्लॉक के ऊपर टोटल फोर्स कितना लग रहा है। तो अभी तक वहाँ पे हमने कितने VECTORS को ऐड किया था? दो। तो दो VECTORS को ऐड करना होता है तो वहाँ पे हम लॉ ऑफ पैरेललोग्राम क्या करते हैं? यूज करते हैं। अब मैं अगर पूछ रहा हूँ कि यहाँ पे टोटल फोर्स कितना है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे हमें मोर देन टू VECTORS को क्या करना है? ऐड करना है। दो VECTORS होते हैं तब तो हम लॉ ऑफ पैरेललोग्राम यूज करते हैं, लेकिन अब हम बात कर रहे हैं मोर देन टू VECTORS की। तो जब भी दो से ज्यादा VECTORS होंगे और उनको हमें क्या करना है? ऐड करना है, तो वहाँ पे हमें नेक्स्ट प्रॉपर्टी की जरूरत पड़ती है। तो नेक्स्ट हेडिंग डालो अब वहाँ पे projection of vector. Next heading डालो वहाँ पे प्रोजेक्शन ऑफ वेक्टर। या तो लिखो प्रोजेक्शन ऑफ वेक्टर या फिर ऑब्लिक करके लिखो वहाँ पे component of vector, components of vector. या तो हम बोलेंगे प्रोजेक्शन ऑफ वेक्टर या फिर हम क्या बोल रहे हैं कंपोनेंट्स ऑफ वेक्टर, या फिर उसको हम बोलते हैं Resolution of Vector भी। तीनों का मीनिंग सेम है, या तो कंपोनेंट या फिर रिजोल्यूशन या फिर क्या है प्रोजेक्शन ऑफ वेक्टर। अब जैसे देखो ये हो गया ग्राउंड, यहाँ पे शो कर रहे हैं ग्राउंड और यहाँ पे हम शो कर रहे हैं वॉल, और इस ग्राउंड और वॉल के बीच में मान लो यहाँ पे एक रॉड है, तो यहाँ पे शो कर रहे हैं ग्राउंड, यहाँ पे क्या है वॉल, और इन दोनों के बीच में हमने क्या किया है, कहीं पे एक रॉड को लाके प्लेस किया। अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे एक टॉर्च को लाके प्लेस कर रहे हैं, यहाँ पे एक टॉर्च है और टॉर्च से अब क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम लाइट डाल रहे हैं। अच्छा, टॉर्च को हमने यूज किया है तो ये टॉर्च किसके पैरेलल है, एक्स एक्सिस बोल सकते हैं या फिर हम ग्राउंड भी बोल सकते हैं, नहीं बोल सकते हैं। मान लो अगर तुमने इसको एक्स बोला, इसको तुमने क्या बोला, तो अभी हमने टॉर्च को लाके रखा है पैरेलल टू एक्स एक्सिस। अब बताओ टॉर्च से जब हम यहाँ पे लाइट डालेंगे तो लाइट इस तरह से आएगी कि नहीं आएगी? अब हमें लाइट को ऑब्जर्व करना है, कहाँ पे हमें लाइट को ऑब्जर्व करना है, वॉल पे। अब बताओ जब लाइट को हम यहाँ से डालेंगे तो पूरे वॉल पे लाइट आएगी क्या? इतना पोर्शन होगा लाइट, इतना पोर्शन होगा वहाँ पे किसका, रॉड का, जो यहाँ पे शैडो क्रिएट कर रहा होगा। देखो है कि नहीं है वहाँ पे, इतना पोर्शन होगा जहाँ पे रॉड की क्या बन रही होगी, शैडो बन रही होगी, है कि नहीं। सिमिलरली अगर हमने रॉड को, सिमिलरली अगर हमने टॉर्च को यूज किया parallel to Y axis. अब यहां से अगर हम लाइट डालेंगे तो फिर से ये लाइट क्या होगी, इस रॉड पे आएगी वहां पे, देखो है कि नहीं वहां पे। जब ऊपर से लाइट डालेंगे तो लाइट अगेन इस रॉड पे क्या होगी, टकराएगी। और फिर यहां पे अगर देखोगे तो इतना पोर्शन होगा कि नहीं होगा ग्राउंड पे, जहां पे क्या बन रही होगी, शैडो बन रही होगी यहां पे। तो ये पोर्शन होगा जो यहां पे क्या बन रहा होगा, शैडो क्रिएट कर रहा होगा। और ये जो शैडो बनती है, ये शैडो किस पे बनी है, एक्स एक्सिस पे। इसी शैडो को हम बोलते हैं प्रोजेक्शन ऑफ वेक्टर या projection of rod on X axis. अगर कोई पूछता है कि इस रॉड का प्रोजेक्शन एक्स एक्सिस पे कितना है, तो इसका मतलब है कि ये जो शैडो की लेंथ है यही इसका वहां पे क्या है, प्रोजेक्शन है। इस रॉड का प्रोजेक्शन वाई एक्सिस पे क्या है, तो ये जो शैडो की लेंथ होगी इसी को वहां पे हम क्या बोल रहे हैं, ये होगा प्रोजेक्शन ऑन वाई एक्सिस। और ये क्या कहला रहा होगा, ये कहला रहा होगा
Projection
projection on X axis. Draw करो इतना वहां पे, लिख लिया?
नहीं।
लिखा इतना? अच्छा, अगर हमें प्रोजेक्शन कैलकुलेट करना है किसी भी चीज का, तो प्रोजेक्शन कैलकुलेट करने का तरीका क्या है? उसके एंड से हम परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दें, यही तरीका है कि नहीं वहां पे? और यहां पे हमने इसके एंड से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। तो जब हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे वाई एक्सिस पे तो वाई एक्सिस पे प्रोजेक्शन मिलेगा, और जब हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे एक्स एक्सिस पे तो हमें क्या मिल रहा होगा? एक्स एक्सिस पे प्रोजेक्शन मिल रहा होगा। अब अगले स्टेप में हम क्या करते हैं, यहां पे शो करते हैं एक्स एक्सिस, यहां पे हो गई वाई एक्सिस। तो उधर एक्स एक्सिस है, उधर वाई एक्सिस है, और यहां पे हम शो कर रहे हैं एक वेक्टर। जो भी वेक्टर है वो है ए, और ये जो वेक्टर है ये वेक्टर एक्स एक्सिस से कितना एंगल फॉर्म कर रहा है? थीटा। अच्छा, जब भी हम वेक्टर को ड्रॉ करेंगे तो लाइन की लेंथ क्या बताएगी? मैग्नीट्यूड। तो मान लो ए क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? ए रिप्रेजेंट कर रहा है वेक्टर का मैग्नीट्यूड। तो ए क्या बता रहा है? ए बता रहा है वेक्टर का मैग्नीट्यूड। अब बताओ इस वेक्टर का मुझे प्रोजेक्शन कैलकुलेट करना है, इस वेक्टर का मुझे अब प्रोजेक्शन कैलकुलेट करना है एक्स एक्सिस पे और वाई एक्सिस पे। तो बताओ कैलकुलेट करने का अब तरीका क्या होगा अगर मुझे प्रोजेक्शन कैलकुलेट करना है एक्स एक्सिस पे? तो देखो एक्स एक्सिस पे अगर प्रोजेक्शन कैलकुलेट करना होगा तो यहां से हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे कि नहीं ड्रॉ करेंगे? अगर मुझे प्रोजेक्शन कैलकुलेट करना है वाई एक्सिस पे तो यहां से हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे कि नहीं ड्रॉ करेंगे वहां पे? अब ये जो लेंथ बनेगी यहां से लेके यहां तक, बताओ ये क्या बता रही है? ये बता रही है वेक्टर का प्रोजेक्शन किस पे? एक्स एक्सिस पे। और यहां से यहां तक अब ये क्या बताएगी? वेक्टर का प्रोजेक्शन वाई एक्सिस पे। तो प्रोजेक्शन भी बताओ एक तरह की लेंथ है कि नहीं है? तो इस लेंथ को हम बोलेंगे यहां पे ए एक्स और इस लेंथ को हम वहां पे क्या बोल रहे हैं? ए वाई। अब जो ए एक्स है तो ए एक्स को हम क्या बोलें? ए एक्स को या तो हम बोलें कंपोनेंट्स या फिर क्या बोलें Projection of vector A along X axis. देखो यही बोलेंगे नहीं बोलेंगे वहां पे, जो ए एक्स रहेगा ए एक्स को हम बोलेंगे ये ए एक्स क्या है, वेक्टर का प्रोजेक्शन है किस पे, एक्स एक्सिस पे वहां पे। और जो ए वाई रहेगा तो ए वाई को हम क्या बोलेंगे,
Projection of vector
projection of vector A along Y axis.
along Y.
देखो यही है कि नहीं वहां पे, तो ये हमारा वेक्टर का प्रोजेक्शन है एक्स पे, और ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, वेक्टर का प्रोजेक्शन किस पे, वाई पे, है इतना। अब अगले स्टेप में क्या करो, इसको नेम दो पी, इसको दो क्यू, इसको आर। बताओ ये जो पी क्यू आर है ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है कि नहीं? और हमें मालूम है एंगल के सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, तो ये परपेंडिकुलर होगा, ये बेस, और ये क्या हो गया। अब बताओ यहां पे अगर तुम्हें देखना है कॉस थीटा, तो कॉस थीटा क्या देगा? जो भी कॉस थीटा होगा, कॉस थीटा देगा base
P R upon
upon hypotenuse. Hypotenuse का मतलब है लाइन की लेंथ, वो कितनी, तो यहां पे ए एक्स की वैल्यू ए कॉस थीटा हो गई कि नहीं हो गई?
A Y.
तो ए एक्स क्या है, ए एक्स रिप्रेजेंट कर रहा है वेक्टर का प्रोजेक्ट, अभी ए एक्स रिप्रेजेंट कर रहा है वेक्टर का प्रोजेक्शन या कंपोनेंट। तो अगर हमें वेक्टर का प्रोजेक्शन कैलकुलेट करना है एक्स एक्सिस पे, तो हमें क्या चाहिए, हमें तो एक तो चाहिए उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड चाहिए, और दूसरा क्या चाहिए, Angle.
Angle.
अच्छा सिमिलरली देखो यार, साइन थीटा क्या देगा? अगर साइन थीटा की बात करें तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, परपेंडिकुलर का मतलब ए वाई, हाइपोटेनियस का मतलब कितना, ए। तो जो भी ए वाई रहेगा, ए वाई की वैल्यू वहां पे ए साइन थीटा होगी कि नहीं होगी वहां पे? तो एक्स एक्सिस के अलोंग जो कंपोनेंट होगा वो ए कॉस थीटा होगा, वाई एक्सिस के अलोंग जो कंपोनेंट होगा वो वहां पे ए साइन थीटा होगा कि नहीं होगा वहां पे, है इतना? तो अगर हमें कंपोनेंट कैलकुलेट करना है तो हमें क्या चाहिए? अगर हमें किसी वेक्टर का कंपोनेंट कैलकुलेट करना है तो हमें एक तो क्या चाहिए, मैग्नीट्यूड, और दूसरा क्या चाहिए, एंगल वहां पे। अच्छा अब यहां पे एंगल मैंने किसके साथ लिया है? अभी यहां पे मैंने एंगल लिया है किसके साथ, एक्स के साथ। मान लो अगर मैं एंगल लेता अल्फा, अब बताओ ये अल्फा एंगल किसके साथ है? वाई के साथ है। अच्छा, अब यहां पे फिर से एक राइट एंगल ट्रायंगल है कि नहीं? इसको अगर एंगल पकड़ोगे तो ये क्या होगा? परपेंडिकुलर, ये बेस और ये हाइपोटेनियस। अब चेक करो वहां पे कॉस अल्फा क्या देगा, जो कॉस अल्फा रहेगा वो क्या देगा? बेस। अबे कॉस अल्फा देगा बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो यहां पे ए वाई बाय ए, ए वाई की वैल्यू ए कॉस अल्फा होगी कि नहीं होगी वहां पे? सिमिलरली अगर हम बात करें किसकी, साइन अल्फा की, तो साइन अल्फा देगा परपेंडिकुलर अपॉन, तो परपेंडिकुलर का मतलब ए एक्स हाइपोटेनियस ए, तो ए एक्स की वैल्यू वहां पे ए साइन अल्फा। चेक करो इतनी आ रही कि नहीं आ रही वहां पे। अब देखो रिजल्ट कुछ उल्टा हो गया कि नहीं हो गया? पहले एक्स कंपोनेंट कितना था? ए कॉस थीटा, अब वाई कंपोनेंट कितना है? ए कॉस अल्फा है। तो यहां से रिजल्ट क्या ध्यान रखना है, जिस एक्सिस के साथ एंगल लेंगे, यहां पे एंगल हमने किसके साथ लिया, तो जिसके साथ एंगल लोगे उसके साथ हमेशा कॉस वाला कंपोनेंट चलेगा। यहां पे हमने अल्फा एंगल किसके साथ लिया? वाई के साथ, तो वाई के साथ क्या चला? कॉस वाला कंपोनेंट चला वहां पे। तो रिजल्ट क्या ध्यान रखना है, जिसके साथ एंगल लोगे उसके साथ हमेशा कॉस वाला कंपोनेंट लिखना है वहां पे। अबे है कि नहीं समझ में? जैसे मैं अगर बोल रहा हूं कि यहां पे एक ब्लॉक है, ब्लॉक पे एक फोर्स लग रहा है, मान लो फोर्स लग रहा है 20 न्यूटन का, और ये फोर्स लग रहा है एट एन एंगल 60 डिग्री। अब मैं अगर तुमसे पूछता हूं कि इस फोर्स का एक्स कंपोनेंट कितना है, तो क्या करोगे? अब मुझे अगर इस वेक्टर का एक्स कंपोनेंट कैलकुलेट करना है तो यही फॉर्मूले यूज होंगे कि नहीं यूज होंगे? अब एंगल किसके साथ दिया है, तो एक्स के साथ कंपोनेंट क्या चलेगा? कॉस। तो हम लिखेंगे 20 कॉस 60, कॉस 60 1 बाई टू, तो ये 10 न्यूटन आएगा कि नहीं आएगा? सिमिलरली फोर्स का अगर y component लेना है तो y component लिखा जाएगा 20 साइन 60 रूट थ्री बाई टू, तो चेक करो ये 10 रूट थ्री आएगा कि नहीं आएगा वहां पे, तो लिखो इतना वहां पे। यानी ये जो दो फॉर्मूले लिखे हैं, इन फॉर्मूले से हम वेक्टर का एक्स और वाई कंपोनेंट क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं वहां पे।
रब करूं अब?
नहीं।
अब हो गया
नहीं।
क्या? लिख चुके तुम तो?
हुआ।
तुम तो बोल रहे नहीं
ये हो
हो गया। बस ये ध्यान रखना है, जिसके साथ एंगल लोगे उसके साथ हमेशा कौन सा कंपोनेंट? कॉस। अब देखो अभी हम एंगल किसके साथ लेके चल रहे हैं? अभी जो हम एंगल लेके चल रहे हैं वो किसके साथ लेके चल रहे हैं? एक्स के साथ लेके चल रहे हैं। तो एक्स के साथ जो एंगल है वो थीटा है कि नहीं है वहां पे? हम्म। अब ये बताओ मुझे यहाँ पे, इसको अगर मैं बोल रहा हूं यहां पे जैसे ए एक्स इक्वल्स टू क्या था, ए कॉस थीटा, और A Y equals to A sine theta, तो इन दोनों इक्वेशन को अगर हम स्क्वायर करके ऐड करें, जैसे ये इक्वेशन वन थी, ए वाई की वैल्यू वहां पे क्या थी,
A sine theta.
तो हमारे पास दो इक्वेशन है कि नहीं, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू। अब इन दोनों इक्वेशन को स्क्वायर करके ऐड करो जरा, दोनों इक्वेशन को स्क्वायर करो और ऐड करो। तो बताओ लेफ्ट हैंड साइड क्या बनेगा, A x square plus A Y square, और राइट हैंड साइड क्या बनेगा, A square cos square theta plus A square, A square बाहर निकाल लो, तो cos square theta plus sine square theta one हो गया कि नहीं हो गया वहां पे। अब नेक्स्ट फॉर्मूला क्या निकल के आ रहा है, नेक्स्ट फॉर्मूला निकल के आ रहा है A equals to under root of A x square plus A Y square वहां पे। अब नेक्स्ट फॉर्मूला क्या मिल रहा है, अगर हमें किसी वेक्टर का एक्स और वाई कंपोनेंट मालूम है तो इस फॉर्मूले से हम उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैलकुलेट कर सकते हैं। भाई ए एक्स और ए वाई क्या है, ए एक्स और ए वाई तो कंपोनेंट है, तो अगर हमें किसी वेक्टर के कंपोनेंट मालूम है तो हम उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं वहां पे। अच्छा, सिमिलरली इन दोनों इक्वेशन को तुम डिवाइड भी कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हो, डिवाइड करो जरा दोनों को। बताओ जब दोनों को डिवाइड करोगे तो sine theta upon cos theta tan theta आएगा कि नहीं आएगा? तो चेक करो डिवाइड करने पे टेन थीटा की value A Y by A X आ रही है या नहीं आ रही है। तो ये सब रिजल्ट ध्यान रखने हैं। ये रिजल्ट क्या बताता है, ये रिजल्ट बताता है वेक्टर का मैग्नीट्यूड, और ये रिजल्ट क्या बताता है, ये बताता है वेक्टर का डायरेक्शन। हमने जो वेक्टर ए कंसिडर किया है उसका एक्स एक्सिस के साथ एंगल कितना है, थीटा है। तो जब डायरेक्शन कैलकुलेट करना होगा तो फॉर्मूला यूज करेंगे ए वाई बाय एक्स, और जब मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करना होगा तो हम लिखेंगे under root A X square plus A Y square. लिखा इतना?
Nine. One minute, sir. Yes.
लिखा? अच्छा बताओ इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है? जैसे ये वेक्टर कौन से क्वाड्रेंट में? फर्स्ट क्वाड्रेंट में। यहां से यहां तक की लेंथ कितनी? ए एक्स, ये लेंथ कितनी? तो इस पॉइंट का जो कोऑर्डिनेट है वो ए एक्स कॉमा ए वाई भी है कि नहीं? तो हम ये भी बोल सकते नहीं बोल सकते कंपोनेंट का मतलब क्या है? कंपोनेंट का मतलब है बेसिकली वहां पे कोऑर्डिनेट है। अब बताओ फर्स्ट क्वाड्रेंट में दोनों चीजें पॉजिटिव है कि नहीं?
अब अगले स्टेप में क्या करो, देखो मैं डायग्राम को अलग से ड्रॉ कर रहा हूं। इस तरह से हमारा वेक्टर ए था कि नहीं था? ये वेक्टर हमारा था ए। अब यहां पे हमने P से R, अगले स्टेप में क्या करो मैं बोल रहा हूं, P से R को तुम एक वेक्टर मान लो, P से R एक तुम वेक्टर मान लो, और R से Q भी तुम एक वेक्टर मान लो। तो पहले से वेक्टर कौन सा था? अबे पहले से वेक्टर A था कि नहीं था? अब मैंने अगले स्टेप में क्या बोला, अगले स्टेप में बोला पी आर को एक वेक्टर मानो और आर क्यू को भी क्या मान लो, एक वेक्टर मान लो वहां पे। अब बताओ यहां पे किसका हेड किसके टेल से कोइंसाइड कर रहा है?
P R
रुको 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 रुको, ट्रायंगल लॉ क्या होता है? हाँ देखा था लेक्चर? हाँ क्यों? अरे क्यों नहीं देखा, टाइम ही नहीं मिला है ना। क्या होगा triangle law?
When the head of one vector when the head of one vector coincides with the tail of other vector, then the uh, line joining the the tail of first and the head of the second vector is the resultant vector.
बैठ के बोलो, बैठ के। हाँ हाँ, the tail of, देखो है कि नहीं है? तो यहां पे रिजल्टेंट कौन सा है?
Q R.
अबे रिजल्टेंट पी क्यू है ना,
हाँ।
क्या? अबे रिजल्टेंट वेक्टर यहां पे पी क्यू होगा। भाई सिंबल हम कुछ भी ले सकते हैं डिनोट करने के लिए, तो मैंने पी क्यू को एक वेक्टर मान लिया। बताओ पी क्यू वेक्टर किसका रिजल्टेंट होगा? P R plus R Q का। देखो ऐसा लिख सकते हैं, लिख सकते हैं वहां पे। तो यहां पे तुम क्या बोलोगे, पी क्यू का मतलब क्या है? पी क्यू का मतलब है वेक्टर ए। तो जो भी वेक्टर ए है बेसिकली इन दोनों वेक्टर से मिलके बना है कि नहीं बना है? भाई जो भी वेक्टर ए आएगा वो इन दोनों का रिजल्टेंट है। और इससे पहले हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था किसी भी वेक्टर को हम क्या लिखते हैं, उसका मैग्नीट्यूड, और साथ में क्या मल्टीप्लाई करते थे, उस डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर। अब बताओ इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना है? ए एक्स। इस डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर कितना? आई कैप। इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड ए वाई, इस डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर। तो बताओ पी आर वेक्टर को हम क्या लिख सकते हैं? पी आर वेक्टर को हम लिख सकते हैं ए एक्स आई कैप है। आर क्यू वेक्टर को हम क्या लिख सकते हैं? आर क्यू वेक्टर को लिख सकते हैं ए वाई।
तो जो भी वेक्टर ए है उसको आप क्या लिखोगे वहां पे? जो भी वेक्टर ए है उसको हम लिखेंगे A X I cap plus A Y J cap है। अब बताओ ये क्या बता रहा है? ये बता रहा है कि अगर किसी वेक्टर का एक्स कंपोनेंट मालूम है, वाई कंपोनेंट मालूम है, तो इस इक्वेशन से हम उसको वेक्टर फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। समझ समझ में? देखो फिर से देखो, ये वेक्टर फर्स्ट क्वाड्रेंट में है कि नहीं है? ये कितने वेक्टर से मिलके बना है? दो, जिसमें से एक तो क्या है पॉजिटिव एक्स के अलोंग है और दूसरा पॉजिटिव वाई के अलोंग है। अब जैसे देखो यार, मैंने अगर बोला यहां पे कि ब्लॉक है, ब्लॉक पे फोर्स लग रहा है कितना, 10 न्यूटन का, और मान लो कितने एंगल पे, 30 डिग्री पे। अब बताओ इस डायग्राम को देख के क्या बोलोगे कि ब्लॉक पे 10 न्यूटन का फोर्स है जो कितने एंगल पे लग रहा है, 30 डिग्री पे लग रहा है। अब बताओ इस फोर्स का एक्स कम, इस वेक्टर का एक्स कंपोनेंट क्या होगा? इस वेक्टर का एक्स कंपोनेंट 10 कॉस 30 होगा कि नहीं होगा? जिसके साथ थीटा एंगल उसके साथ cos component, cos 30 root three by two, तो ये फाइव रूट थ्री आ गया कि नहीं आ गया एक्स कंपोनेंट। अच्छा अब वाई कंपोनेंट चेक करो, वाई कंपोनेंट जो रहेगा वो 10 साइन 30 और 10 साइन 30 का मतलब 5 है कि नहीं है वहां पे? तो फोर्स का एक्स कंपोनेंट कितना, five root three, Y component five. अच्छा ये एक वेक्टर है कि नहीं है? तो इस वेक्टर की जब हम बात करेंगे तो ये वेक्टर दो वेक्टर का रिजल्टेंट होगा। अब कैसे दो वेक्टर बनेंगे? एक वेक्टर हमें ऐसा लेना पड़ेगा, जब वेक्टर फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा तो ऐसे ही लिखा जाएगा ही नहीं लिखा जाएगा? इसका मतलब कि x component positive, y component भी पॉजिटिव। अब बताओ फोर्स को अगर वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो हम ये इक्वेशन यूज करें वहां पे, तो हम क्या लिखेंगे? हम लिखेंगे वहां पे five root three I cap plus five J cap. तो इस तरह से हम इसको वेक्टर फॉर्म में लिख सकते हैं। तो अगर इस फोर्स को वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो इक्वेशन क्या बन गई, five root three I cap plus क्या हो गया, फाइव जे कैप, है कि नहीं? अच्छा अब यहां पे फिर से देखो, ये वेक्टर का एक्स कंपोनेंट है कि नहीं है? भाई इससे कंपेयर करो, ये वेक्टर का एक्स कंपोनेंट, ये क्या है? अब ये फॉर्मूला क्या बताता है?
Magnitude.
तो अगर हमें मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करना होगा तो हम लिख सकते हैं under root of five root three का स्क्वायर सेवेंटी फाइव, फाइव का ट्वेंटी फाइव। चेक करो यही फोर्स का मैग्नीट्यूड था कि नहीं था वहां पे। तो अगर वेक्टर फॉर्म में इक्वेशन दी हुई है तो हम यहां से क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, उसका मैग्नीट्यूड कैलकुलेट कर सकते हैं। अच्छा, इन दोनों इक्वेशन को डिवाइड करना जरा, ये y component, ये x component, y component है। इस फॉर्मूले को देखो जरा, tan थीटा क्या होगा, tan थीटा हो जाएगा फाइव अपॉन, तो फाइव रूट थ्री का मतलब one by root three, one by root three का मतलब थीटा कितना। अब बताओ यही था कि नहीं था डायग्राम में वहां पे। टेन न्यूटन का फोर्स है जो कितने एंगल पे लग रहा है, एट एन एंगल थर्टी डिग्री पे। तो वेक्टर का अगर एक्स कंपोनेंट मालूम है, वाई कंपोनेंट मालूम है, तो इस इक्वेशन से हम वेक्टर को क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। और दूसरा मैंने क्या बोला, अगर वेक्टर फॉर्म में इक्वेशन दी है, the magnitude of his velocity, what is the magnitude of his velocity, तो हमें बताना है कि पर्सन जो है, पर्सन किसी वेलोसिटी से चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो पर्सन की यहां पे कुछ वेलोसिटी है कि नहीं है, और वो वेलोसिटी हमें क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है। अच्छा, आप ध्यान रखना, कभी भी क्वेश्चन में बोलता है find out velocity, find out force, find out acceleration, तो इसका मतलब होता है कि हमें वेलोसिटी का क्या कैलकुलेट करना है, मैग्नीट्यूड। जैसे न्यूमेरिकल में कहीं बोलता है फाइंड आउट द फोर्स, तो हमें क्या कैलकुलेट करना है उसका मैग्नीट्यूड। अब बताओ एक्स कंपोनेंट कितना है, तो हम बोलेंगे वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट थ्री, वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट फोर। हमें फॉर्मूला क्या मालूम है, अगर एक्स कंपोनेंट मालूम है, वाई कंपोनेंट मालूम है, तो मैग्नीट्यूड क्या होगा, V x square plus,
A x square plus A y V y square.
सबकी वैल्यू पुट कर दो, नाइन प्लस सिक्सटीन। तो हम यहां पे बोलेंगे कि जो भी पर्सन है, पर्सन फाइव मीटर पर सेकेंड से क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। क्लियर? क्या नहीं? अरे पूछा क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ? लिखा? फिर नेक्स्ट लिखो वहां पे, the acceleration of a particle, नेक्स्ट लिखो वहां पे, the acceleration of a particle is given by, the acceleration of a particle is given by 12 i cap minus 5 j cap. Particle का एक्सेलरेशन कितना दिया है? 12 i cap minus 5 j cap. अब देखो कैलकुलेट क्या करना है। Find out the acceleration of the particle, find out the acceleration of the particle. तो हमें क्या कैलकुलेट करना है? हमें कैलकुलेट करना है पार्टिकल का एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन मतलब मैग्नीट्यूड। अब बताओ कंपेयर करोगे तो ए का मतलब क्या होता है बताओ? एक्स कंपोनेंट कितना plus y component minus five का स्क्वायर। फॉर्मूला यही कि नहीं, under root of a x square plus a y square. अब बताओ ए की वैल्यू क्या होगी? 12 का 144 माइनस फाइव का 25, तो जो भी मैग्नीट्यूड आएगा 13। अगर ये मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में है तो हम बोलेंगे जो भी पार्टिकल है उसका acceleration 13 metre per second square है। हो गया? यानी वेक्टर फॉर्म में दिया है तो इस फॉर्मूले से हम उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैलकुलेट कर सकते हैं। क्वेश्चन में कुछ नहीं बोलेगा तो हमेशा हम मैग्नीट्यूड ही लिखेंगे वहां पे आंसर में। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो, वहां पे ग्राउंड है, यहां पे ग्राउंड है, ग्राउंड से एक पार्टिकल को हम थ्रो कर रहे हैं, कितनी वेलोसिटी से? तो ग्राउंड है, ग्राउंड से एक पार्टिकल को 50 मीटर पर सेकेंड से हम क्या कर रहे हैं, प्रोजेक्ट कर रहे हैं एट एन एंगल 45 डिग्री। तो ग्राउंड से हमने एक पार्टिकल को 50 मीटर पर सेकेंड से एट एन एंगल 45 डिग्री क्या किया है, प्रोजेक्ट किया है। अब देखो कैलकुलेट क्या करना है। Write down the velocity in vector form, write down the velocity, write down the velocity in vector form. तो बताना है वेक्टर फॉर्म में वेलोसिटी क्या होगी।
अब इसको क्या मान लो, एक्स एक्सिस।
Y
तो जहां से पार्टिकल को प्रोजेक्ट किया है उसको मान लो ओरिजिन वहां पे। अब करो, अब क्या करोगे? सबसे पहले इस वेक्टर का हम कौन सा कंपोनेंट कैलकुलेट करेंगे, एक्स और वाई। अब बताओ वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट कितना होगा?
Twenty five
तो ये ऐसा लिखोगे 50 कॉस 45 होगा। कॉस 45 कितना होता है, 1 बाय रूट टू। सिंप्लीफाई करो जरा वहां पे, तो we x हो जाएगा 50, 50 को लिखोगे 25 इंटू टू, तो चेक करो 25 रूट टू होगा कि नहीं होगा वहां पे। अबे 50 का मतलब क्या होता है, होता है 2 का मतलब क्या होता है, तो एक रूट टू नहीं क्या होगा, कैंसिल आउट होगा, तो बचेगा केवल क्या, 25 रूट टू वहां पे है इतना। अब बताओ वेक्टर का एक्स कंपोनेंट मालूम है, तो अब बताओ वेक्टर का वाई कंपोनेंट क्या लिखोगे वहां पे? तो वेक्टर का जो वाई कंपोनेंट होगा, एक का अगर कॉस 45 है तो दूसरे का,
Five.
तो v y 50 25 root two, देखो है कि नहीं। अब बताओ ये वेक्टर कौन से क्वाड्रेंट में जा रहा है? अगर कोई वेक्टर फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा तो वो इस तरह से दो वेक्टर का रिजल्टेंट होगा कि नहीं होगा? तो, तो इसका एक्स कंपोनेंट भी पॉजिटिव, वाई कंपोनेंट भी, तो हम वेक्टर फॉर्म में इक्वेशन क्या लिखेंगे? वेक्टर फॉर्म में इक्वेशन ऐसे लिखोगे 25 root two I cap plus 25 root two J cap.
J cap.
तो वेक्टर फॉर्म में वेलोसिटी होगी 25 root two I cap plus 25 root two J cap. क्या स्पीड बढ़ गई ना फैन की? लाइट आ गई क्या? अबे तभी तो बढ़ेगी ना स्पीड उसकी। हम्म, रुको रुको, पता करता हूँ।
अरे लाइट आई क्या? नहीं आई क्या? देखो आया कि नहीं है? अच्छा आप ये बताओ, अगर कोई वेक्टर ऐसा है तो बताइए कौन से क्वाड्रेंट में? सेकंड में है कि नहीं? अच्छा कोई वेक्टर अगर सेकंड क्वाड्रेंट में होगा तो हम उसको इस तरह से दो वेक्टर का रिजल्टेंट पकड़ेंगे कि नहीं पकड़ेंगे? अब बताओ इसमें से कौन सा नेगेटिव दिख रहा है? एक्स नेगेटिव, वाई। अच्छा कोई चीज अगर सेकंड क्वाड्रेंट में होती है तो क्या चीज नेगेटिव होती है? तो ऐसे भी हम याद रख सकते हैं सेकंड क्वाड्रेंट में एक्स नेगेटिव होगा, वाई पॉजिटिव होगा। अच्छा अगर मान लो मैंने कभी इस तरह से ड्रॉ किया तो बताओ ये जो वेक्टर होगा ये वेक्टर किस क्वाड्रेंट में? थर्ड। अगर कोई वेक्टर थर्ड क्वाड्रेंट में है तो हम उसको इस तरह से दो वेक्टर का रिजल्टेंट मान सकते हैं, नहीं मान सकते हैं? अब बताओ एक्स भी नेगेटिव, वाई भी नेगेटिव। और अगर मैंने कभी डायग्राम ऐसा ड्रॉ किया तो बताओ ये वेक्टर कौन से क्वाड्रेंट में? फोर्थ। फोर्थ में होगा तो इस वेक्टर को हम इस तरह से दो वेक्टर का रिजल्टेंट पकड़ेंगे, नहीं पकड़ेंगे? बताओ क्या चीज नेगेटिव? Y negative, X. तो कौन सा कंपोनेंट पॉजिटिव लेना है, कौन सा कंपोनेंट नेगेटिव लेना है, वो किस पर डिपेंड कर रहा है? वो डिपेंड कर रहा है कि वेक्टर हमारा सेकंड क्वाड्रेंट में, थर्ड क्वाड्रेंट में या फिर क्या है, फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो डायग्राम ड्रॉ करो रत्ना।
हो गया। अब देखो डायग्राम ड्रॉ करो वहां पे, जैसे ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, और यहां पे हमने शो किया है एक वेक्टर। अब हमने क्या बोला, ये जो वेक्टर है सेकंड क्वाड्रेंट में है कि नहीं है, तो हमने इसको इस तरह से दो वेक्टर का रिजल्टेंट पकड़ा कि नहीं पकड़ा। अब ये तुम्हारा वहां पे क्या होगा, ए एक्स,
I cap.
लेकिन ये माइनस में होगा कि नहीं होगा, और ये ऊपर वाला क्या होगा, A Y J cap.
हाँ। Positive. J cap.
तो अगर कोई वेक्टर सेकंड क्वाड्रेंट में होगा तो हम ऐसा लिखेंगे नहीं लिखेंगे, minus A X I cap plus A Y J cap होगा।
Plus A Y J cap. J cap.
अगर मान लो हमने डायग्राम इस तरह से ड्रॉ किया, ये एक्स ये वाई, और अब डायग्राम ऐसा ड्रॉ करेगा। अब ये वेक्टर कौन से क्वाड्रेंट में, थर्ड। और मैंने क्या बोला, जब वेक्टर थर्ड क्वाड्रेंट में होगा तो उसको हम इस तरह से दो वेक्टर का रिजल्टेंट पकड़ेंगे नहीं पकड़ेंगे। अब ये वेक्टर कहाँ है, तो हम इसको लिखेंगे minus A X I cap.
Minus.
ये वेक्टर कहाँ है, नीचे, तो हम इसको लिखेंगे माइनस ए वाई।
J cap.
अब वेक्टर ए को क्या लिखा जाएगा, वेक्टर ए को लिखा जाएगा वहां पे minus A X I cap minus A Y J cap.
J cap.
देखो ऐसा होगा कि नहीं होगा, minus A X I cap minus A Y J cap. अब मैंने अगर ऐसे ड्रॉ किया तो, तो अब ये वेक्टर कौन से क्वाड्रेंट में आ गया, तो फोर्थ में होगा, तो हम इसको इस तरह से दो वेक्टर का रिजल्टेंट पकड़ेंगे कि नहीं पकड़ेंगे। एक कहां है, नीचे, तो minus A Y J cap minus A X I cap. और यहां पे इक्वेशन क्या लिखी जाएगी, यहां पे इक्वेशन लिखी जाएगी minus A X I cap minus A Y J cap minus A X.
Sir वो प्लस होगा। नहीं प्लस I cap.
Plus A X I cap minus क्या हो गया ए वाई जे कैप। तो कौन सी चीज नेगेटिव लेनी है, कौन सी चीज पॉजिटिव लेनी है, वो डिपेंड करेगा वेक्टर हमारे कौन से क्वाड्रेंट में है। रब करें, हो गया, हो गया। अब देखो कुछ डायग्राम है, जो पहला डायग्राम है इसमें ड्रॉ करो। इस तरह से ब्लॉक है, यहां पे फोर्स लग रहा है 10 न्यूटन का एट एन एंगल 60 डिग्री। फिर यहां पे एक और फोर्स लग रहा है 20 न्यूटन का। ये दो डायग्राम है, बताओ दोनों ही डायग्राम के, दोनों ही डायग्राम में ब्लॉक पे फोर्स लग रहा है नहीं लग रहा है? एक में 10 न्यूटन का, दूसरे का। अब लिखो करना क्या है, write down the force in vector form, write down the force in vector form, write down the force in vector form. तो बता रहा है वेक्टर फॉर्म में अब फोर्स की इक्वेशन क्या होगी। हो गया,
Five root three i cap minus ten j cap second.
अच्छा, वेक्टर कौन से क्वाड्रेंट में?
Fourth.
देखो जब भी वेक्टर का हमें क्वाड्रेंट फाइंड आउट करना है कि वेक्टर कौन से क्वाड्रेंट में है, तो क्या करो, उसके टेल पे ओरिजिन को इमेजिन कर लो जरा। अगर हमें कभी पता लगाना है कि वेक्टर कौन से क्वाड्रेंट में है तो उसके टेल को क्या मान लो, ओरिजिन। अब बताइए वेक्टर कौन से क्वाड्रेंट में जा रहा है? फोर्थ। तो फोर्थ में क्या चीज पॉजिटिव होगी?
X.
X पॉजिटिव होगी, वाई नेगेटिव होगी। अच्छा, अब यहां पे टेल इमेजिन करो जरा, टेल पे ओरिजिन को इमेजिन करो, तो ये एक्स एक्सिस, बताओ ये वेक्टर कौन से क्वाड्रेंट में? तो थर्ड में होगा, तो इसका एक्स भी नेगेटिव होगा, वाई भी क्या होगा? अब लिखो, अब क्या लिखोगे? 60 डिग्री किसके साथ बन रहा है? वाई के साथ। तो एक्स के साथ कितना बनेगा? अब एक्स कंपोनेंट हमें क्या चाहिए? पॉजिटिव, तो हम ऐसा लिखें
Ten
10 cos 30 आई कैप। अगर इसके साथ cos 30 तो इसके साथ अबे sin 30 ना, एक के साथ cos 30 दूसरे के साथ sin 30, तो हम लिखेंगे minus 10 sin 30 J cap. देखो है कि नहीं वहां पर। और अगर यहां पे y के साथ एंगल लेके चलते तो हम क्या लिखते हैं, ये 10 cos 60 होता और ये यहां पे क्या बनता, 10 sin 60 बनता वहां पे, पर रिजल्ट वही आएगा वहां पे। अब चेक करो फोर्स की वेक्टर फॉर्म में इक्वेशन कितनी है, cos 30 root three by two, तो चेक करो ये five root three I cap sine thirty one by two, तो ये आएगा कि नहीं आएगा?
Five
Five root three I cap minus क्या हो गया, फाइव जे कैप। बोलो सेकेंड केस में अब क्या करें वहां पे?
उसमें वो फाइंड करेंगे।
अब एंगल 30 दिया है वाई के साथ, तो एक्स के साथ एंगल कितना
सिक्सटी।
करो, अब क्या करो, क्या एंगल हम किसी के साथ भी ले सकते हैं, जिसके साथ एंगल लेंगे उसके साथ कॉस कंपोनेंट।
Minus ten
बोल अब क्या लिखोगे यहाँ पे?
minus
F equals to क्या लिखा वहां पे? Minus twenty cos sixty i cap minus twenty sine sixty
Sine
I cap
j cap. तो क्या हो जाएगा? कॉस सिक्सटी हो गया one by two, cos sixty अगर वन बाई टू तो यहां पे क्या हो जाएगा?
minus
Minus ten i cap minus ten root three j cap.
J cap.
देखो यही फोर्स की इक्वेशन है कि नहीं है वेक्टर फॉर्म में, minus ten i cap minus ten root three j cap.
Sir वो वाई एक्सिस में थर्टी आएगा ना?
हाँ तो डिपेंड कर रहा है किसके साथ एंगल लेके चलोगे। अगर थर्टी लेके चलते तो हम ऐसी इक्वेशन लिखते हैं वहां पे, minus twenty sine thirty i cap minus twenty cos thirty, solve कर दो, sine thirty one by two cos thirty root three by two, वही इक्वेशन बनेगी वहां पे।
Same ही आएगा। और
हम ज्यादातर केस में एंगल किसके साथ लेके चलते हैं? एक्स के साथ, क्योंकि एक्स के साथ कॉस कंपोनेंट लेके चलते हैं। अगर तुम वाई के साथ एंगल लेके चल रहे हो तो वाई वाला कंपोनेंट वहां पे क्या कर दो, कॉस कर दो वहां पे। आया कि नहीं है? अब जैसे देखो वहां पे ये ग्राउंड, और ग्राउंड पे इस तरह से रेन ड्रॉप नीचे की ओर गिर रहे हैं। तो फर्स्ट केस में रेन ड्रॉप नीचे की ओर आ रहे हैं कितने से? हंड्रेड मीटर पर सेकेंड से। और सेकेंड केस में जो रेन ड्रॉप हैं वो ऐसे गिर रहे हैं, और कितने से गिर रहे हैं? हंड्रेड मीटर पर सेकेंड से। अब दोनों ही केस में वेलोसिटी को वेक्टर फॉर्म में लिखो। दोनों ही डायग्राम में जो वेलोसिटी दी है अब उसको वेक्टर फॉर्म में लिखो वहां पे।
Fifty i cap plus ten
अब बताओ फर्स्ट डायग्राम में वेलोसिटी को वेक्टर फॉर्म में क्या लिखें? फर्स्ट डायग्राम में अगर वेलोसिटी को वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो क्या लिखें वहां पे?
Plus hundred
100 metre पर सेकंड से कहां जा रही है?
Ground.
नीचे। तो इसको क्या लिखें? माइनस हंड्रेड जे कैप। अबे है ना।
हाँ।
अब ये वेलोसिटी कौन से क्वाड्रेंट में जा रही है? फोर्थ। तो यहां पे क्या लिखोगे वेलोसिटी को वेक्टर फॉर्म में?
Fifty i
100 cos 30 आई कैप। इसका एक्स कंपोनेंट पॉजिटिव, यानी एक्स कंपोनेंट ऐसा होगा, वाई कंपोनेंट ऐसा होगा कि नहीं होगा वहां पे? तो वाई कंपोनेंट के लिए क्या लिखोगे वहां पे? माइनस हंड्रेड साइन थर्टी। तो वेलोसिटी क्या हो जाएगी? Cos thirty root three by two, तो fifty root three i cap minus fifty J cap. आया इतना?
Yes.
तो लिखा था इतना,
हाँ।
हो गया इतना।
हाँ।
फिर देखो नेक्स्ट डायग्राम ड्रॉ करो। यहां पे एक इंक्लाइंड, इंक्लाइंड का एंगल थीटा, और इस इंक्लाइंड पे हमने एक ब्लॉक को लाके प्लेस किया।
तो इंक्लाइंड है, इंक्लाइंड पे हम क्या कर रहे हैं, एक ब्लॉक को लाके प्लेस कर रहे हैं। अच्छा, अब अर्थ क्या करेगी? अगर इंक्लाइंड पे अगर हमने ब्लॉक को लाके प्लेस किया है तो अर्थ इसके ऊपर क्या अप्लाई करेगी? फोर्स। और अर्थ ने जो फोर्स अप्लाई किया उसी को हम बोलते हैं वेट, और वेट को बोलते हैं एम इंटू जी। तो जो भी अर्थ होगी, अर्थ इस ब्लॉक के ऊपर कितना फोर्स नीचे की ओर अप्लाई कर रही होगी? एम इंटू जी। अब लिखो करना क्या है वहां पे, write down the component of M G, write down, write down the component of weight. M G का मतलब वेट है, तो लिखो वहां पे write down the component of weight, write down the component of weight. First case में लिखो वहां पे along the inclined plane,
Along the
first part में लिखो अलोंग the inclined plane, और सेकंड का पार्ट में लिखो वहां पे perpendicular to the inclined plane. First case में क्या बोल रहा है, कंपोनेंट कैलकुलेट करना है along the inclined plane. Second case में बोल रहा है कंपोनेंट कैलकुलेट करना है perpendicular to the inclined plane. करो, अब क्या करोगे यहां पे,
A Y
हमें mg का कंपोनेंट चाहिए अलोंग the inclined plane और दूसरा वहां पे क्या है, perpendicular to the inclined plane. अब देखो कंपोनेंट हमें कैलकुलेट करना है किसके अलोंग,
Inclined plane.
Inclined plane के अलोंग। तो क्या करो वहां पे, इंक्लाइंड प्लेन को मान लो वहां पे एक्स एक्सिस। अच्छा, इंक्लाइंड को अगर हम एक्स मानेंगे तो उसके परपेंडिकुलर वहां पे क्या होगी?
Y axis.
अब डायग्राम देख के बताओ वेक्टर कौन से क्वाड्रेंट में, जो वेक्टर रहेगा थर्ड क्वाड्रेंट में है कि नहीं? अच्छा, अब थर्ड क्वाड्रेंट में होगा तो एक्स कंपोनेंट कहां आएगा?
अबे थर्ड कंपो थर्ड क्वाड्रेंट में एक्स कंपोनेंट ऐसा नेगेटिव आएगा कि नहीं आएगा इस डायरेक्शन में? वाई कंपोनेंट कहां जाएगा? नेगेटिव वाई, यानी ऐसा जाएगा कि नहीं जाएगा वहां पे? तो इस डायरेक्शन में एक्स कंपोनेंट होगा, इस डायरेक्शन में वाई कंपोनेंट। अब इस लाइन को यहां पे जरा एक्सटेंड करो जरा, बताओ ये एंगल कितना थीटा होगा कि नहीं होगा वहां पे? ये एंगल अगर थीटा तो ये कितना, तो ये कितना? अबे 90 माइनस थीटा, यही कि नहीं है?
Ninety minus
ये अगर 90 माइनस थीटा है, ये दोनों लाइन परपेंडिकुलर है कि नहीं है? तो ये एंगल कितना? थीटा। अब बताओ जो भी फोर्स है उसने किसके साथ थीटा एंगल फॉर्म किया है?
Y के साथ।
तो जिसके साथ थीटा एंगल फॉर्म किया होगा उसके साथ कौन सा कंपोनेंट चलेगा? कॉस। तो परपेंडिकुलर कंपोनेंट होगा mg cos theta और पैरेलल कंपोनेंट क्या होगा? mg sin theta. आया कि नहीं है समझ में? तो लिखो वहां पे। और ये बहुत कॉमन रहेगा, जब मैकेनिक्स में क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो इस तरह से वहां पे रिजॉल्व किया जाएगा। अगर कभी क्वेश्चन में बोलता है कि इंक्लाइंड है, इंक्लाइंड का एंगल 30 डिग्री और इस इंक्लाइंड प्लेन पे हमने एक ब्लॉक को लाके प्लेस किया है और ब्लॉक का वेट कितना है? 100 न्यूटन। एम इंटू जी क्या है? वेट है। तो ब्लॉक का वेट 100 न्यूटन है। तो हमें क्या मालूम है इस डायरेक्शन में कौन सा कंपोनेंट लिया जाएगा? 100 साइन थीटा, और इसके परपेंडिकुलर कंपोनेंट क्या लिया जाएगा? 100 कॉस थीटा। तो ये रिजल्ट ध्यान रखना है। इंक्लाइंड का एंगल अगर थीटा है, इंक्लाइंड पे ब्लॉक को लाके प्लेस कर रहे हैं, तो अलोंग the inclined component होगा एम जी साइन थीटा और परपेंडिकुलर टू the inclined क्या होगा? M G cos theta. लिखो वहां पे इतना। हो गया इतना?
हाँ।
अच्छा अब ये बताओ, जब भी हम किसी इंक्लाइंड पे ब्लॉक को लाके प्लेस करते हैं, अगर हम इंक्लाइंड पे किसी ब्लॉक को लाके प्लेस कर रहे हैं तो ये ब्लॉक नीचे क्यों आता है? देखो इस तरह से अगर ब्लॉक को लाके प्लेस करोगे तो ब्लॉक स्लाइड करता है क्या? नहीं स्लाइड करता है। लेकिन इस तरह से जब हम ब्लॉक को लाके प्लेस करते हैं तो ब्लॉक स्लाइड करता है, और स्लाइड करने का रीजन है कि इस डायरेक्शन में mg का एक कंपोनेंट आता है, और वो कंपोनेंट क्या है? इस डायरेक्शन में mg sin theta, इस डायरेक्शन में mg। तो mg sin theta weight का वो कंपोनेंट होता है जिसके कारण ये ब्लॉक वहां पे क्या कर जाता है? स्लाइड कर जाता है। यहां पे ब्लॉक क्यों नहीं स्लाइड कर पाता? क्योंकि mg का कोई कंपोनेंट ही नहीं बनता ग्राउंड के अलोंग वहां पे। क्लियर क्लियर? अब कितना फोर्स लग रहा है along the incline? mg sin theta. Mass हटा दोगे तो क्या मिल जाएगा? एक्सेलरेशन। तो इंक्लाइंड पे अगर कोई ब्लॉक रखा है और सरफेस कैसा है? फ्रिक्शनलेस, तो ध्यान रखना है इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा? जी साइन थीटा वहां पे। तो इस तरह के क्वेश्चन है जो काइनेमेटिक्स में हम लोग सॉल्व करेंगे वहां पे। तो अभी केवल ध्यान रखना है along the inclined mg sin theta होगा और परपेंडिकुलर तुम्हारा वहां पे क्या होगा? mg cos theta होगा। फिर देखो सबसे पहला जो हमने डायग्राम ड्रॉ किया था, वो डायग्राम ऐसा ड्रॉ किया था कि ग्राउंड था, ग्राउंड पे एक ब्लॉक को लाके प्लेस किया था और इस पे हम कुछ फोर्सेस अप्लाई कर रहे थे। मान लो यहां पे फोर्स 3 न्यूटन, यहां पे फोर्स 4 न्यूटन, और मान लो ये एंगल कितना 60 डिग्री। फिर यहां पे एक और फोर्स 2 न्यूटन का, और यहां पे जो फोर्स है, अब बताओ ब्लॉक के ऊपर कितने फोर्सेस लग रहे हैं? 4। और वहां मैंने तुमसे क्या पूछा था? वहां मैंने तुमसे पूछा था कि ब्लॉक पे टोटल फोर्स कितना है। अच्छा, अब अगर तुम बोलते हो कि ब्लॉक पे रिजल्टेंट फोर्स, अगर तुम ऐसा लिखते हो कि F1 plus F2 plus F3 plus, और सबकी वैल्यू मैंने पुट कर दी। F1 कितना था? 3 न्यूटन, F2
Four, two,
और अब अगर तुम बोल रहे हो टोटल फोर्स कितना है, तो ये रॉन्ग है कि नहीं है? क्यों? क्योंकि फोर्स कौन सी क्वांटिटी है? वेक्टर। अगर स्केलर होती तब तो हम सिंपली क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। तो अगर तुम यहां पे 17 न्यूटन बोलोगे तो आंसर वहां पे क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। अब वेक्टर है, अगर किन क्वांटिटीज को हम ऐड करने जा रहे हैं, वेक्टर क्वांटिटीज को, तो केवल डिफरेंस ये आएगा कि इनको भी हम ऐड करते हैं, लेकिन इनको हम वेक्टर फॉर्म में क्या करते हैं, ऐड करते हैं। बस डिफरेंस यही है। स्केलर होगा तो हम सिंपली ऐड कर देंगे। अगर दो VECTORS होते तो हम क्या करते हैं, लॉ ऑफ पैरेललोग्राम से ऐड कर देते हैं। अगर दो से ज्यादा VECTORS होंगे तो हम सिंपली सबको वेक्टर फॉर्म में क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। समझे क्या बोल रहा हूं?
यस।
क्या बोला मैंने अभी?
अगर दो से ज़्यादा हो।
रुक जा, क्या बोला मैंने अभी? अबे इससे इससे पूछ रहे हैं।
प्रतीक।
हाँ, दिमाग कहाँ छोड़ के आए, घर पे आज? हाँ बोलो, क्या बोला मैंने अभी? कुछ बोला? तो क्या बोला मैंने? क्या बोला मैंने अभी?
दो से ज़्यादा वेक्टर
दो होंगे तो?
वो परपेंडि
हाँ हाँ, क्या?
लॉ ऑफ लॉ वो लॉ ऑफ पैरेलल parallelogram.
हाँ, क्या बोल रहे हो? स्पेलिंग बोलो, क्या बोल रहे हो पैरेललोग्राम की?
P A R A double L O L A G R A M.
ई नहीं आता है कहीं पे? हाँ, क्या होता है स्टेटमेंट, क्या होता है लॉ ऑफ पैरेललोग्राम का?
हाँ। स्टेटमेंट।
क्यों? मैं तो दस बार बोला था कि आता है। हाँ तुम बोलो लॉ ऑफ पैरेललोग्राम का स्टेटमेंट। हाँ तुम साइड में पढ़ाया नहीं था लॉ ऑफ पैरेललोग्राम का मैंने स्टेटमेंट? हाँ बोलो, क्या नहीं थे कल? नहीं थे?
It is used for two vectors.
तुम पीछे बोलो, सबसे पीछे। हाँ देख के कौन बोलना है?
It is used for two vectors.
Use पूछ ही नहीं रहे हमने, यूजेस पूछे क्या? मैंने पूछा define law of parallelogram. Law of parallelogram को हमें डिफाइन करना है, तो क्या डिफाइन करोगे अब? मराठी में ही बोलो और क्या? हाँ उसमें ही नहीं बोल पाओगे ना? क्या क्या था? हाँ बैठ के बोल।
Sides of the parallelogram,
When two non-zero vectors are Represented by two adjacent sides of a parallelogram, the resultant vector is given.
क्या रट क्या है क्या? हाँ हाँ बोल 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 बोल, हाँ बोल, क्या बोल रहा है? When,
When two non-zero vectors are represented by two adjacent sides of a parallelogram, the, resu- uh, the resultant vector is given as the diagonal diagonal of the parallelogram uh, uh, which intersects the point of joining of the two vectors.
हाँ था ऐसा कुछ? हाँ तुम बोलो, उसने क्या बोला अभी? क्या सुनाई दिया? सबको सुनाई दिया। क्या बोला उसने? अरे तुमसे पूछ रहे हैं, क्या बोला उसने अभी? उसने कुछ बोला ना अभी? क्या बोला? हाँ बोलो।
If we take two vectors as the two sides of parallelogram, then resultant vector will be the angle between will be the diagonal between uh, two vectors.
Then the resultant vector, then the resultant vector,
Will be the diagonal between two vectors. Diagonal of parallelogram between the two vectors.
हाँ तुम बोलो फिर से, उसने क्या बोला? हाँ तो दो बार रिपीट कर दिया बाकी लोगों ने। क्या रिपीट किया उसने? हाँ
When the side, uh, when we consider two side, uh, side of the parallelogram, uh,
हाँ, क्या डेफिनेशन लिखते हो? लिखोगे के बीच में से है, है ना? हाँ बोलो, क्या बोला था? अरे दो लोगों ने क्या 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 आवाज नहीं है, फिर से रिपीट कर, इसको आवाज नहीं है। हाँ, कर जरा, हाँ बोल। हाँ
When two non-zero vectors are represented
हाँ,
when two non-zero vectors are represented by two adjacent
are क्या बोला? When two non zero vectors,
are represented by two adjacent sides of a parallelogram, the resultant vector is the diagonal which pass uh, which passes through the uh, intersection of the two vectors.
अब बोलो। हाँ
When two non-vectors,
हाँ, when
two non-vectors,
when two non vectors, non vectors क्या होते हैं?
non-zero,
नॉन जीरो VECTORS जिनका मैग्नीट्यूड है। हाँ तो क्या बोलोगे? When
two non-vectors,
नॉन VECTORS है ना, टू बोल रहे हो कि ट्रू बोल रहे हो? टू, हाँ when to,
non non-zero vector
हाँ अब वो क्या बताएगी?
When two non zero vectors, अरे रुको ना उसको, हाँ बोलो, when two non zero vectors,
Will be the diagonal intersecting. नहीं याद आ रहा है।
नहीं याद आ रहा ना? स्कूल कौन सा था? हाँ अरे बोलो, डेफ वो बोला है डिफाइन, डेफिनेशन बोलनी है।
ट्राई कर रही हूँ, नहीं अभी तक नहीं।
ट्राई तो उसने दो बार तो बोल दिया उसने। When to
Uh, when when two non-zero vectors uh, uh, consider as uh, so two sides of parallelogram.
क्या Consider,
Consider ही है ना फिर as a two side of parallelogram.
हाँ
Uh, the resultant vector is uh, uh, diagonal of a, uh, diagonal of a
is, तो उसके कितने पैर, उसके दो डायगोनल होते हैं, कौन सा डायगोनल लें?
between between between
अबे मैंने क्या बोला, अगर मैंने बोला अगर दो VECTORS होंगे, अगर दो VECTORS को ऐड करना होगा तब तो हम लॉ ऑफ पैरेललोग्राम को यूज कर लेंगे। अगर दो से ज्यादा VECTORS हैं तो उस केस में भी हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे, लेकिन उसको सिंपली ऐड नहीं किया जाएगा, उसको किस फॉर्म में ऐड किया जाएगा, VECTORS फॉर्म में। अब बताओ VECTORS फॉर्म में अगर हमें ऐड करना है तो सबसे पहले यहां पे एक्सिस डिफाइन कर दो, ये हो गई तुम्हारी एक्स।
Y.
अब बताओ F1 को हम वेक्टर फॉर्म में क्या लिखें?
Three I.
बताओ ये वेक्टर x के अलोंग है कि नहीं है, तो हम इसको वेक्टर फॉर्म में क्या लिखें, Three I cap.
Three I cap.
F2 को क्या लिखें?
Two J cap.
अबे F2,
Four.
ये वेक्टर कौन से क्वाड्रेंट में, तो इसका x positive y भी पॉजिटिव, तो हम ऐसा लिखेंगे नहीं लिखेंगे four cos sixty I cap plus four sine sixty J cap.
First. Cos.
तो F2 की वैल्यू वेक्टर फॉर्म में ये हो जाएगी two I cap plus sine sixty root three by two, तो two root three J cap. ये F2 है कि नहीं है? अब F3 को वेक्टर फॉर्म में क्या लिखोगे? F3 को वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो वो हो जाएगा टू जे कैप है।
J cap.
सिमिलरली F4 को अगर वेक्टर फॉर्म में लिखना है
Minus
माइनस एट आई कैप। अब यहां पे दो से ज्यादा VECTORS हैं तो सबको हमें ऐड करना है, लेकिन किस फॉर्म में ऐड करना है? तो अब वेक्टर फॉर्म में ऐड करो जरा।
So three I.
बताओ वेक्टर फॉर्म में ऐड करोगे तब रिजल्ट क्या बनेगा? बताओ जब ऐड करोगे तो आई कैप आई कैप वाली टर्म ऐड होगी, तो चेक करो आई कैप आई कैप कितना है, three i cap two i cap five,
Minus five.
हाँ three plus two minus eight, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री आई कैप।
Minus three I
अब जे कैप वाली टर्म देखो, रूट थ्री को अप्रोक्सीमेटली मान लेते हैं वन पॉइंट सेवन, वैसा होता है वन पॉइंट सेवन थ्री टू, तो कैलकुलेशन के लिए हमने वन पॉइंट सेवन पकड़ा, तो ये वैल्यू अप्रोक्सीमेटली कितनी हो गई, अप्रोक्सीमेटली ये वैल्यू थ्री पॉइंट फोर हो गई कि नहीं हो गई वहां पे। अब जे कैप वाली टर्म को ऐड करो तो यहां पे थ्री पॉइंट फोर, यहां पे टू, तो ये हो गया वहां पे प्लस फाइव पॉइंट फोर जे cap. ये एक रफ पकड़ा है अपन ने कैलकुलेशन। अब बताओ ये जो वेक्टर है ये रिजल्टेंट है कि नहीं है?
हाँ।
अब बताओ ये जो रिजल्टेंट वेक्टर है इसका एक्स कंपोनेंट क्या है, नेगेटिव, वाई कंपोनेंट।
नेगेटिव।
तो अगर इस वेक्टर को अगर हमें ड्रॉ करना होगा तो ये एक्स ये वाई, बताओ ये वेक्टर कौन से क्वाड्रेंट में होना चाहिए? बताओ जब ये सेकेंड क्वाड्रेंट में होगा तो एक्स तो नेगेटिव होगा, तो ये माइनस थ्री होगा कि नहीं होगा, और वाई तो यहां पे फाइव पॉइंट फोर होगा कि नहीं होगा वहां पे। अब बताओ ये जो है ये रिजल्टेंट वेक्टर की वेक्टर फॉर्म में इक्वेशन है कि नहीं है? और हमने क्या पढ़ा है, किसी वेक्टर का अगर एक्स कंपोनेंट मालूम है, वाई कंपोनेंट मालूम है, तो उस वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड होता है वो होता है under root of A x square plus A Y का स्क्वायर। अब बताओ रिजल्टेंट कितना हो जाएगा, थ्री का कितना नाइन, फाइव पॉइंट फोर का स्क्वायर कितना, fifty four into fifty four divided by hundred कितना,
Twenty nine point one
twenty nine point, check कर लेना कितना है।
one
तो अप्रोक्सीमेटली रिजल्टेंट कितना आ जाएगा, twenty nine nine thirty eight point one six, यानी अप्रोक्सीमेटली कितना सिक्स और सेवन के बीच में आएगा। तो मान लेते हैं अप्रोक्सीमेटली सिक्स पॉइंट टू मान लो। तो हम यहां पे बोल सकते नहीं बोल सकते हैं कि इस ब्लॉक के ऊपर जो टोटल फोर्स बना है वो कितना बना है, सिक्स पॉइंट टू न्यूटन है। अच्छा, अब ये जो फोर्स है इस फोर्स का कुछ डायरेक्शन भी है कि नहीं, तो इसका एंगल मान लो अल्फा।
अच्छा, अब अल्फा एंगल मैंने किससे पकड़ा है, नेगेटिव एक्स से या पॉजिटिव एक्स से? नेगेटिव एक्स से। वैसे ट्रिग्नोमेट्री में एंगल कहां से लिया जाता है? पॉजिटिव एक्स एक्सिस से मेजर किया जाता है। तो यहां पे ध्यान रखना है, जब हम एंगल कैलकुलेट करेंगे तो बताओ टेन अल्फा क्या देगा? टेन अल्फा परपेंडिकुलर अपॉन क्या देगा? और ध्यान रखना, जब भी हम एंगल कैलकुलेट करने जाएंगे तो हम केवल मैग्नीट्यूड पकड़ेंगे। तो मैग्नीट्यूड कितना? 5। यहां पे साइन नहीं लेना है, तो जब भी हम एंगल कैलकुलेट करेंगे साइन नहीं लेंगे, क्योंकि साइन अगर तुमने कंसिडर किया तो फिर वो जो एंगल रहेगा वो एंगल ये बन जाएगा। क्लियर क्लियर हुआ? तो ये इक्वेशन वेक्टर फॉर्म में है, यहां से हमने एंगल निकाल लिया। एंगल जब कैलकुलेट करोगे तो मैंने बोला है साइन नहीं कंसिडर करना है। अब ये एंगल कुछ भी निकल के आएगा, 180 में से माइनस कर दोगे तो ये एंगल मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा वहां पे? तो जब भी मोर देन टू VECTORS होंगे तो सबको हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे, लेकिन किस फॉर्म में ऐड करना है? इनको हमें ऐड करना है वेक्टर फॉर्म में। वहां लिख लो इतना। तो जब भी मोर देन टू VECTORS होंगे तो इसी तरह से वहां पे सॉल्व किया जाएगा। हो गया इतना?
Six point.
हो गया? अबे हुआ कि नहीं हुआ? अब ये समझ में आया वेक्टर को हमने रिजॉल्व क्यों किया, हमें वेक्टर के कंपोनेंट की जरूरत क्यों पड़ रही है, क्यों जरूरत पड़ी वेक्टर के कंपोनेंट की? हाँ, वेक्टर के हमें कंपोनेंट की जरूरत क्यों पड़ी, क्यों जरूरत पड़ी वेक्टर के कंपोनेंट की हमें?
ऐड करने के लिए।
क्या ऐड करने के लिए? अरे फोर्स नहीं, अगर हमें नंबर ऑफ VECTORS को ऐड करना है तो सबको पहले हमें वेक्टर फॉर्म में क्या करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा। और कई बार ऐसा केसेस आएंगे जहां पे वेक्टर क्या होगा, किसी एंगल पे रहेगा, और वेक्टर अगर किसी एंगल पे, इसका मतलब है कि वहां पे उसके दो कंपोनेंट बन रहे होंगे और दोनों को हमें क्या कर, करना पड़ेगा, मिला के वेक्टर फॉर्म में लिखना पड़ेगा वहां पे। समझ में? इतना पढ़ के देखना, अगली क्लास में इसी को अपन कंटिन्यू करेंगे वहां।